प्रदेर सरकार भले ये दावा कर रही हो कि अब वहर वर्ग को राशन काड के माध्यम से सस्ता चावल उपलब्द करा रही है जिसका लाप सबको पहले से भेतर धन से मिल रहा है लेकिन राइगर जुले के बरम केला ब्लॉक के मुख्याले से 14 केड में दूर जटिया पाली के परमेश्वर राणों को इसका खामियाजा भुकटना पड़ा यहां पर अती निर्धन एवं दिव्यांग परमेश्वर के अनुसार पहले उसे 35 किलो चावल मिलता था पर अमने राशन काड से मात्र 10 किलो ही राशन में रहा है जिसका गुजारा हुपाना मुश्किल हो रहा है इसी की फरियाद लेकर वहां तेसिल ओफिस के चक्कर काट रहा था तब उसकी मुलाका धम से हुई और उसकी फरियाद पहुचानी के दिशा पहल की गई उमिधे बे सहारा ने धन और दिव्यांग की फरियाद सुनी जाएगी लेकिन बहतर व्यवस्ता के लाग दावे के बाउजूत एक हकीकत ये भी है जो व्यवस्ता पर सवाल खड़ा करती है आप से अभी ओइसा हो गया है ताती दिव्यांग और निधन वर्ग के लिए अंतुदे काट अलग प्रावधान है उसमें 35 किलो दिया जा सकता है इसके बारे में क्या कहना हो मैं तो कौंगा सरो उसको 35 किलो मिले जिसके काट के पील बीपेल और अरती कमजोर वर्ग को रसन काट किया जाना ओड़ना काट किया जाना है इस रहसंकर अलग अलग वर्ग यह उस रहते हैं उसाप से अलग अलग शुदहाए है उस सुदहार पने फरियाद ले करके अज तहसिल अपिस बारं के ला में आये है और इसके द्वारा अवेदशन फुद इसप्ट्र को दिया पुड़ी स्पेक्टर अभी यहां पर नहीं है लेकिन जो उनके अधिनस्त हैं उन्होंने कहा है कि जल्द ही इनके आविधन का निराकरन कर दिया जाएगा कहां सा आय है उह उन्हों सा पॉड़ता है श्यनकर्यों यहां हयंए लेकिन द्धं से उसका पाणा वगां इसका जताजाक का उधारन है प्रकाली कै रहा कि ज्दीडां पाली की इंड़लाइग और तसाहेगाओ कि मुहनाइज क्या क्यायन कर दृत्तु झाल